आज मैं आपके लिए gehu ke aate से बनने वाले बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी बिस्किट लेकर आई हूँ और ये बहुत ही खस्ता बिस्किट बनकर तैयार होते हैं। इस बिस्किट को आप दूध के साथ बच्चों को दीजिए या फिर बड़े और बच्चे दोनों को ही आप चाय के साथ भी दे सकते हैं और ये बिस्किट मार्केट से कहीं ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। चलिए फिर रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक बड़ा बर्तन लिया है, इसमें हम डालेंगे आधा कप दही। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसके लिए हम बिल्कुल फ्रेश दही लेंगे। दही को हम एक मिनट तक लगातार चलाते हुए फेंट लेंगे ताकि दही बिल्कुल फटी-फटी ना लगे। दही को मापने के लिए मैंने मेजरिंग कप का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास मेजरिंग कप है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए और अगर नहीं है तो आप घर का कोई भी एक कप या फिर कोई कटोरी सेट कर लीजिए और उसी से सारा मेजरमेंट कीजिए। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें आधा कप चीनी डालेंगे। जिस कप से हमने नाप कर आधा कप दही लिया है उसी कप से आधा कप चीनी लेंगे। दही और चीनी को एक मिनट तक फेंट लेंगे। चीनी को हमें दही में पूरी तरह से घोलना नहीं है। जब चीनी के इस तरह से क्रिस्टल रह जाएंगे छोटे-छोटे से, इस टाइम पर हम फेंटना बंद कर देंगे। और अब हम इसमें चार चम्मच भरकर घी डालेंगे। घी की जगह पर आप रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी डालने के बाद हम फिर से इसे एक मिनट तक लगातार चलाते हुए फेंट लेंगे। और ये देखिए सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे डेसिकेटेड पाउडर यानी कि नारियल का बुरादा। चार चम्मच नारियल का बुरादा डाल देंगे। नारियल का बुरादा डालने से बिस्किट का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इन सारी चीज़ों को फिर से हम कुछ सेकंड के लिए फेंट लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे मीठा सोडा भी कहते हैं। इसमें हम एक चुटकी यानी कि एक पिंच नमक डालेंगे। जब हम कोई मीठी चीज़ बनाते हैं और उसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं तो उसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है, यानी कि बढ़ जाता है। और इसको हम एक मिनट तक लगातार चलाते हुए फेंटेंगे। इस मिक्स को आप जैसे जैसे फेंटेंगे ये पहले से थोड़ा सा फ्लफी होता जाएगा। मैं इसे आपको चम्मच की हेल्प से उठाकर दिखाती हूँ। ये देखिए ये पहले से थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। इस टाइम पर आप इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डालकर मिक्स कर दें। मैं इसमें इस टाइम पर इलायची पाउडर डालना भूल गई थी। अब हम इसमें एक कप गेहूं का आटा डालेंगे। जिस कप से आपने दही और चीनी माप कर लिया है उसी कप से माप कर आप आटा भी डालें। आटे को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें हम एक कप गेहूं का आटा और डालेंगे और इसको भी हम फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे। आटा को हमने मिक्स कर लिया है। आटे को हाथों से दबाते हुए बांध लेंगे यानी कि जोड़ लेंगे। आटे को हमें गूंथना बिल्कुल भी नहीं है। आटा हमने लगा लिया है, इसे हम आधा घंटे के लिए ढककर फ्रिज में रख देंगे। आटा को हम फ्रिज में इसलिए रख रहे हैं ताकि आटा मुलायम ना पड़े। आधा घंटा हो चुका है, फ्रिज से मैंने आटा बाहर निकाल लिया है और अब मैं इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डालकर मिक्स कर दूंगी, क्योंकि मैं स्टार्टिंग में इलायची पाउडर डालना भूल गई थी।
इलायची पाउडर आटे में अच्छे से मिक्स हो गया है। आटे को हम चार भाग में बांट लेंगे और इसमें से हम एक लोई लेंगे। इस लोई को हम दबाते हुए गोल कर लेंगे और इसे हम हाथों से रोल करते हुए लंबा कर लेंगे। इसे हम हल्का सा तिरछा करते हुए काट लेंगे पीसेस में। आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। इसमें से हम एक पीस को हाथों के ऊपर उठाएँगे और इसे हम हथेली के ऊपर रखेंगे और दूसरे हाथ के साइड से हम इसे दबा देंगे और इसी तरह से हम सारे बिस्किट बनाकर तैयार कर लेंगे। बिस्किट हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। गैस के ऊपर हमने कढ़ाई रख दी है। ऑयल को हमें बहुत ज़्यादा तेज़ गरम नहीं करना है। ऑयल को हम मीडियम गरम रखेंगे। आप देख सकते हैं जब मैंने कढ़ाई में बिस्किट डाला है तो बिस्किट के साइडों से बहुत छोटे बुलबुले उठ रहे हैं। बस ऑयल हमारा इतना ही गर्म होना चाहिए। एक एक करके सारे पीस डालते जाएँगे जितना एक बार में कढ़ाई में आ सके। बिस्किट को हम लो फ्लेम पर सिकने देंगे और जब तक बिस्किट सिक कर खुद से ऊपर ना आ जाए तब तक हम कड़छी नहीं चलाएँगे। अगर आप इस टाइम पर कड़छी चलाएँगे तो हो सकता है बिस्किट टूट जाए क्योंकि बिस्किट बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं। देखिए सारे बिस्किट हमारे सिक कर ऊपर आ चुके हैं। इन्हें हम हल्के हाथों से पलट देंगे और इन बिस्किट को हम लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। अगर आप बिस्किट को हाई फ्लेम पर फ्राई करते हैं तो बिस्किट अंदर से कच्चे रह जाएँगे। देखिए बिस्किट हमारे फ्राई हो चुके हैं, इनके ऊपर गोल्डन कलर आ चुका है। बिस्किट को हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। इस टाइम पर बिस्किट को हमें बिल्कुल भी छूना नहीं है क्योंकि ये गर्म है और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, ये टूट सकते हैं। जब ये बिस्किट पूरी तरह से ठंडे हो जाएं तब आप इसे किसी एयरटाइट कंटेनर में भरकर रख सकते हैं और ये दो महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। इन बिस्किट के ऊपर जो क्रैक्स आए हैं इन्हें देखकर आपको पता लग रहा होगा कि बिस्किट हमारे कितने खस्ता बनकर तैयार हुए हैं। gehu ke aate ke biscuit हमारे बनकर तैयार है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ रेसिपी को शेयर करें और मेरे चैनल Shyam Kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलूंगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ।